नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
नमस्कार, मैं हूं ओम द्विवेदी, स्वागत करता हूं आपका study for civil services में, जिसमें आज हम bpsc के कुछ Geography के क्वेश्चंस देखेंगे। और शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि study for civil services में कई फ्री और पेड कोर्सेज यूट्यूब और telegram पर मौजूद हैं, जिन्हें आप इस लिंक के थ्रू और इन दो नंबर्स पर कॉल करके ज्वाइन कर सकते हैं। और हमारा पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना है जो कार्बोनिफेरस युग के संबंध में सही नहीं है? ठीक है, गलत वाली देखनी है। देखिए, गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण इसी में हुआ है, बिल्कुल सही है। ठीक, दूसरा देखते हैं, बड़े वृक्ष और आपके ग्लैसोप्टेरस वेजिटेशन है जो, ये भी इसी काल में हुई है, बड़े बड़े वृक्ष, ठीक, तो सही है। और बड़े पैमाने पर कैलिडोनियन पर्वतीकरण, ठीक है, ये वाला पार्ट इसका गलत हो जाएगा। ठीक है, और अगला देखते हैं, उभयचरों का विकास और विस्तार, ये भी मतलब जो भी आपके एम्फीबियंस हैं वो मोस्टली इसी युग के माने जाते हैं। ठीक, तो ये भी सही है। अब इसमें देख लेते हैं, देखिए जो आपका कैलिडोनियन पर्वतीकरण है वो है जो वो हुआ था सिलूरियन टाइम में, ठीक है, सिलूरियन टाइम में। और इसका जो सबसे बड़ा पैमाना माना जाता है कि विस्तारीकरण कब हुआ था, वो हुआ था डेवोनियन टाइम में। ठीक है, ये दोनों चीजें आपको याद रखनी है कैलेडोनियन पर्वतीकरण के बारे में। ठीक है, तो यहाँ पर यही वाला गलत हो गया क्योंकि यहाँ पर ये कार्बोनिफेरस के लिए कह रहे हैं। ठीक, तो सी आंसर हो जाएगा। अगला देखें, पृथ्वी की जो आंतरिक संरचना है, ठीक है, तो उसको जानने के लिए दो तरीके होते हैं, एक आर्टिफिशियल और कुछ नेचुरल सोर्सेस होते हैं। ठीक है, तो आपको यहाँ पे बताना है कि आर्टिफिशियल सोर्सेस कौन से हैं। ठीक है, तो देखिए घनत्व, डेंसिटी है जो, ये आर्टिफिशियल सोर्स में होगा, प्रेशर भी आर्टिफिशियल सोर्स में होगा, टेम्परेचर भी आर्टिफिशियल सोर्स में होगा। और नेचुरल सोर्स की बात करें तो ये भूकंप विज्ञान जो अर्थक्वेक सिस्मोलॉजी है, ठीक है, तो इससे आप जान सकते हैं कि ये इसका नेचुरल सोर्स है, ये आपको आंतरिक संरचना का नेचुरल सोर्स बताएगा। इसके अलावा और बताइए, इसके अलावा आपका जैसे ज्वालामुखी होता है वो भी नेचुरल सोर्स में काउंट होगा। ठीक है, तो ये सब याद रखिएगा। तो यहाँ पर देखिए ए, बी और सी तीनों सही हैं, तो आंसर हो जाएगा ई। ठीक है, आर्टिफिशियल सोर्स बताने थे। अगला देखें, पृथ्वी की आंतरिक संरचना में जो कोर का घनत्व है वो मेंटल के घनत्व से लगभग कितना अधिक होगा? ठीक है, दो गुना से अधिक, तीन गुना से अधिक, चार गुना से अधिक या पांच गुना से अधिक। ठीक है, तो आंसर हो जाएगा इसका दो गुना से अधिक। ठीक है, देखिए अपर मेंटल है जो उसका होता है फोर पॉइंट फोर, ठीक है, और जब लोअर मेंटल की बात करेंगे तो वो फाइव पॉइंट फाइव होता है। ठीक है, तो ये आपको डेटा भी याद रखना है। आंसर होगा इसका ए।
अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान है जो आपके आग्नेय चट्टान से बनी हुई रूपांतरित चट्टान है, ठीक? मतलब कि कौन सी ऐसी चट्टान है जो कि इग्नियस रॉक से मेटामॉर्फिस होकर के बनी है, ठीक? तो स्लेट है, डोलोमाइट है, क्वार्ट्जाइट है या फिर एम्फोबोलाइट है। तो आंसर हो जाएगा इसका डी एम्फोबोलाइट, क्योंकि एम्फोबोलाइट है जो वो बसाल्ट से मेटामॉर्फिस होकर के बनी है, ठीक? तो ये आपकी इग्नियस होती है, ठीक? बाकी ये तीनों हैं जो ये आपके सेडिमेंट्री से मेटामॉर्फिस होकर के बनी है, तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा डी। अगला देखें, ऑस्ट्रेलिया का ग्रेट डिवाइडिंग रेंज किस प्रकार के वलन का उदाहरण है? सममित वलन मतलब सिमेट्रिक फोल्ड, एसिमेट्रिक फोल्ड, आपका मोनोलिथिक फोल्ड या आपका ओवरलैप फोल्ड, ठीक है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, मोनोलिथिक फोल्ड, ठीक है? और अब देखिए इनके एग्जाम्पल्स भी याद कर लीजिए। जो आपका सिमेट्रिक फोल्ड है इसका जूरा माउंटेन याद कर लीजिए, यही पूछे जाते हैं मोस्टली, ठीक है? जूरा माउंटेन है कहाँ पर? स्विट्जरलैंड में, ठीक है? आपका एसिमेट्रिक फोल्ड का एग्जाम्पल भी याद कर लीजिए, साउथ पेनियन, साउथ पेनाइन, ठीक है? और ये कहाँ पर है आपका? ब्रिटेन में, ठीक है? और आपका ये मोनोलिथिक का तो ये हो ही गया। ओवरफोल्ड का भी देख लीजिए, ओवरफोल्ड के आपके ये हैं पीर पंजाल रेंजेस इंडिया में, ठीक है? पीर पंजाल रेंजेस, ठीक है? तो ये तीनों भी जितने एग्जाम्पल बताए ये सारे आपको याद होने चाहिए, ठीक है? आंसर हो जाएगा सी। अगला देखें, जब कास्ट प्रदेश में नदियों का जल है जो वो रंध्रों से नीचे की ओर रिसने लगता है और नदियों के आगे का पानी क्या शुष्क रह जाता है, तो ऐसी घाटियों को क्या कहते हैं? कंदरा घाटी, आंधी घाटी, आपकी क्लिफ घाटी या फिर यू आकार की घाटी। तो ये होती है ब्लाइंड वैलीज, ठीक है, बी आंसर। अगला देखें, जापान सागर और प्रशांत महासागर को जोड़ने वाली जो जल संधि है उसका नाम क्या है? सुधारू जल संधि, ठीक है, आपकी फर्मोसा जल संधि, सुंडा, टॉरस, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। तो आंसर हो जाएगा इसका सुंगारू जल संधि, ठीक है। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि बाकी ये जो तीनों हैं ये किसको किसको जोड़ती हैं, ठीक है। अगला देखें, अफ्रीका की जो तंगानिका झील किन देशों के बीच सीमा बनाती है? जायरे, तंजानिया, जाम्बिया या युगांडा, ठीक है। तो देखिए ये आपकी जो जायरे है वो, ये तंगानिका है वो आपकी जायरे, तंजानिया और जाम्बिया, ठीक है, इन तीनों से जो है वो बनाएगी, ठीक है। इसी तरह आप विक्टोरिया भी याद कर लीजिए, विक्टोरिया, विक्टोरिया है जो ये आपके युगांडा, केन्या और आपका तंजानिया, ठीक है, इन तीनों से बनाती है। तो अगर हम इसको इस तरह से लिख लें तो कोड भी बन गया, देखिए कट कट करके, है ना, विक्टोरिया। उसके बाद आप एक याद कर लीजिए आपकी न्यासा, ठीक है, न्यासा झील है जो न्यासा, इस ये क्या है, ये किसको किसको बनाएगी? तंजानिया, मलावी और आपका मोजाम्बिक, ठीक है। ये अक्सर पूछे जाती है सारी चीज़ें, तो आपको याद रखना कौन सी, एक तंगानिका के बारे में, एक विक्टोरिया और एक न्यासा लेक के बारे में, ठीक है। ये किन किन देशों को टच करती हैं, ठीक।
अगला देखें, निम्नलिखित में से यूरोप की कौन सी नदी है जो वाल्दाई पहाड़ी से निकलकर आपके कैस्पियन सागर में गिरती है? राइन नदी, डेन्यूब, येनेसी या फिर वोल्गा? तो आंसर है इसका वोल्गा नदी। कहाँ पर? आपके यूरोप वाले पार्ट में, लंबा जो यूरोप का बड़ा सारा पार्ट है कवर करती है। डी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी प्रशांत महासागर की ठंडी, ठीक है, दो चीजें याद रखनी है आपको, एक प्रशांत की होनी चाहिए और दूसरी कोल्ड भी होनी चाहिए। देखिए इरमिंजर, इरमिंजर कैसी है? इरमिंजर है जो वो आपकी वार्म करंट है पहले तो, ठीक है। रेने करंट कैसी है? ये भी आपकी वार्म है। उसके बाद एंटलीज है जो, ये भी आपकी वार्म है। कैनरीज है जो, ये आपकी कोल्ड करंट है, ठीक है। लेकिन ये सारी की सारी हैं जो, ये सब कैसी हैं? आपकी अटलांटिक ओशन की हैं, ठीक, कोई सी भी पैसिफिक ओशन की नहीं है। तो आंसर क्या लगेगा? नन ऑफ द अबव. अगला देखें, पृथ्वी पर प्राप्त सूर्य ताप की वार्षिक मात्रा 45 डिग्री अक्षांशों पर कम होकर विषुवत रेखा की तुलना में लगभग कितनी रह जाती है? 20 परसेंट, चालीस परसेंट, पचास परसेंट या पिचहत्तर परसेंट, इनमें से कोई नहीं। तो आंसर है इसका 75 परसेंट, ठीक है। और देखिए आर्कटिक और जो आपका अंटार्कटिक है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो 50 परसेंट, ठीक है, और अगर आपका ध्रुवों पर देखेंगे तो 40 परसेंट, ठीक है। तो ये याद भी रखना, 75 परसेंट आंसर डी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन अर्जेंटीना, चिली और उरुग्वे में बहने वाली तीव्र ठंडी ध्रुवीय धाराएं हैं, हवाएं हैं, ठीक है। जोंडा है, पोम्पेरो है, बोरा है, मिंस्ट्रल है। देखिए आंसर हो जाएगा पोम्पेरो, ठीक है। अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है बोरा और मिंस्ट्रल के बारे में, जोंडा के बारे में मैं बता देता हूँ, ठीक है। बोरा मिंस्ट्रल कहाँ से कहाँ तक बहती है, ठंडी है गर्म है, ये आपको बताना है, ठीक है, दोनों चीज़ें। जोंडा है जो, जोंडा आपकी जो है वो हॉट विंड है, हॉट विंड एक चीज़, ठीक है। और दूसरी कहाँ बहती है, ये है इसका अर्जेंटीना से लेकर एंड उरुग्वे, ठीक है, उरुग्वे, ठीक है, इस पार्ट में ये बहती है, ठीक। तो ये आपको याद रखना है। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सी जेट स्ट्रीम है जो भारत का जो मानसून है उसकी उत्पत्ति में उत्तरदायी मानी जाती है। मानसून के उत्पत्ति के कई सारे कारण माने जाते हैं, ठीक है। तो उसमें एक जेट स्ट्रीम को भी का भी रोल है, ठीक है। तो कौन सी है वो? ध्रुवीय रात्रि जेट स्ट्रीम, ध्रुवीय वाताग्री, उपोष्ण पछुआ या फिर उष्ण कटिबंधीय पूर्वी जेट स्ट्रीम, ठीक है। तो ट्रॉपिकल ईस्टर्लीज हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल हैं, तो आंसर हो जाएगा डी। अगला देखिए, जो आपके टेम्परेट साइक्लोन्स हैं, शीतोष्ण कटिबंध चक्रवात हैं जो, उसमें जो रेनफॉल है, ठीक है, वो आपकी कोल्ड फ्रंट्स के सहारे, मतलब शीत वाताग्र के सहारे आ, किस टाइप के जो बादल हैं उनको कैरी करता है, ठीक है। आपके स्ट्रेटस को कैरी करता है, क्यूमुलो स्ट्रेटस को करता है, क्यूमुलस को करता है या क्यूमुलो निम्बस को करता है। तो आंसर इसका क्यूमुलो निम्बस को करता है, ठीक, डी आंसर। अगला देखें, पृथ्वी में 30 डिग्री से 45 डिग्री अक्षांश के मध्य महादेशों के पूर्वी भागों में, मतलब कॉन्टिनेंट्स का जो ईस्टर्न पार्ट होगा उसमें 30 डिग्री से 45 डिग्री के बीच में किस टाइप का क्लाइमेट पाया जाएगा, ठीक, ये पूछ रहे हैं। देखिए एक काम करिए आप, वर्णवाल खोलिएगा, ठीक है, वीडियो को पॉज कर लीजिएगा, वर्णवाल खोलिएगा और फिर उसके बाद वर्ल्ड लेवल का जो क्लाइमेट है उसके क्लासिफिकेशन एक बार जरूर पढ़ लीजिएगा वहां से, ठीक है, क्योंकि एनसीईआरटीज में इतना डिटेल में नहीं मिलता, ठीक।
देखिए China type of climate, Saint Lawrence प्रदेश जलवायु, प्रेरीज टाइप ऑफ क्लाइमेट और आपका मेडिटेरेनियन क्लाइमेट, ठीक है। तो आंसर है इसका चाइना टाइप ऑफ क्लाइमेट। अब चाइना टाइप के बारे में देख लेते हैं। देखिए इसमें क्या है कि गर्मियों में क्या है कि खूब गर्मी होती है और वर्षा है जो वो अच्छी होती है। जो वार्षिक वर्षा कहें तो 75 से लेकर के 150 सेंटीमीटर है, ठीक है। और सर्दियों की बात करें तो सर्दियों में खूब सर्दी और खूब, और वहाँ सर्दियों में भी बारिश होती है, ठीक है। और औसतन तापमान की अगर बात करते हैं तो वो है आपका 20 डिग्री सेल्सियस से 22 डिग्री सेल्सियस, ठीक, 20-22 डिग्री के आसपास रहता है यहाँ पर, ठीक। तो आंसर हो जाएगा ए। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी मिट्टी पेडोकॉल मिट्टी का उदाहरण है? प्रेरीज, चेरनोजेम, चेस्टनट या फिर सीरोजेम, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका, ये सारे ही हैं जो ये पेडोकॉल में आते हैं, तो आंसर ई हो जाएगा, ठीक। और पेडोकॉल है तो होता कैसा है, ये कैल्शियम रिच होता है, ठीक है, ये भी याद रखिए, कैल्शियम रिच, ठीक है, सारी मिट्टियों में कैल्शियम रिच होगा। अगला देखें, अम्लीय वर्षा में वायुमंडल में किन रसायनों के संयोग से होती है, ठीक है। तो पूछ रहे हैं कि जो आपके एसिड रेन होता है तो उसके लिए कौन सा केमिकल है जो जिम्मेदार है, ठीक। सल्फर डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन के ऑक्साइड, क्लोरीन और फ्लोरीन, ठीक है। तो देखिए चारों ही है जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट है सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, चारों ही है जो जिम्मेदार है, तो आंसर लगेगा आपका ई। अगला देखें, टिकाऊ विकास के अंतर्गत पर्यावरण से संबंधित सूचनाओं में निम्नलिखित में से क्या शामिल है? जैविक अधिवास, बायोलॉजिकल हैबिटेट, नेचुरल रिसोर्सेज, प्राकृतिक संसाधन, पर्यावरण के आधारभूत कारण मतलब कि एनवायरमेंटल फैक्टर्स और वर्तमान पर्यावरण के में निम्नीकरण के स्तर की जांच, मतलब checking the level of the degradation in the current environment, ठीक। इनमें से कोई नहीं है, एक से अधिक, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ई। सारे ही हैं जो विकास के लिए जिम्मेदार हैं, ठीक है, ई आंसर। अगला देखें, मध्य प्रदेश में के जो बुंदेलखंड वाला भाग है उसमें स्थानांतरित कृषि मतलब कि जो वहाँ पर शिफ्टिंग एग्रीकल्चर जो होता है उसके बारे में है, ठीक है। तो उसको किस नाम से जाना जाता है? दीपा, बत्रा, जरा एवं अर्का और बेवार और दहियार, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, बेवार और दहियार, ठीक है। अब कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि बाकी जो तीन नाम यहाँ पर दिए हुए हैं ये किस एरिया के हैं, ठीक। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन विश्व के प्रमुख चावल उत्पादन क्षेत्र में शामिल है? वियतनाम का तट, इरावदी तट, मेनाम डेल्टा और मेकोंग डेल्टा, इनमें से कोई नहीं है, एक से अधिक, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका ई, ठीक है। ये सभी हैं जो वो वो जो है वो आपके चावल उत्पादक के क्षेत्र हैं। इसके अलावा अगर इंडिया की बात की जाए तो गंगा डेल्टा, ठीक है, गंगा डेल्टा, ये भी याद रखिएगा। अगला देखें, यूएसए का जो सुपीरियर झील है उसमें मेसाबी रेंजेस और आपका अल्बामा प्रदान प्रांत है जो उसमें मुख्यतः किन खनिज संसाधन के लिए प्रसिद्ध है? लौह अयस्क के लिए, मैंगनीज के लिए, तांबे के लिए या एल्यूमिनियम के लिए, इनमें से कोई नहीं है, एक से अधिक, तो आंसर हो जाएगा आयरन ओर के लिए, ए आंसर।
अगला देखें, ऑस्ट्रेलिया का जो माउंट ईसा और ब्रॉकन हिल्स, ये वाला जो एरिया है, ये किस खनिज संसाधन के लिए फेमस है? आयरन ओर के लिए, सोने के लिए, चांदी के लिए या शीशे के लिए? तो आंसर है इसका चांदी और शीशा दोनों के लिए फेमस है, तो आंसर हो जाएगा ई। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जल विद्युत उत्पादक बांध है जो आपका यूएसए में है? टेनेसी, ग्रैंड कुली, बोनोवेल और आपके सैन जुआकिन। ठीक है, तो इसमें क्या है कि सारे ही हैं वो आपके यूएसए से रिलेटेड है, आंसर ई लगेगा। फैक्ट है, याद रखिए। अगला देखें, कनाडा का जो अथावास्का झील है और आपका ग्रेट बियर झील, ठीक है, तो अब ये पूछ रहे हैं कि किस खनिज के लिए, तो आपको ये भी याद रखना है ये कहाँ से रिलेटेड है, कनाडा से, ऐसे भी पूछ सकते हैं क्वेश्चन को। ठीक है, तो ये किस खनिज के लिए फेमस है? कोयले के लिए, पेट्रोलियम के लिए, यूरेनियम के लिए या लिथियम के लिए? तो आंसर है इसका यूरेनियम के लिए। अगला देखें, निम्न में से कौन सा औद्योगिक केंद्र मुख्यतः लौह इस्पात उद्योग से संबंधित है? ठीक है, तो पिट्सबर्ग यूएसए, बर्मिंघम यूएसए, आपका हैमिल्टन कनाडा या फिर लॉरेन क्षेत्र आपका फ्रांस से। ठीक है, तो लौह अयस्क के लिए पूछ रहे हैं, तो देखिए आयरन एंड स्टील के लिए सारे ही क्षेत्र फेमस है, आंसर हो जाएगा ई। ठीक है, फैक्ट है, याद रखें। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन से प्रमुख औद्योगिक संगठन है जो आपके बिहार से संबंधित है? भारत हैवी इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड कहाँ है ये? भोपाल में, भोपाल। ठीक है, हिंदुस्तान मशीन टूल्स लिमिटेड है जो, वो आपका कहाँ है? ये आपका अजमेर में है। ठीक है, करेंसी प्रेस, प्रिंटिंग प्रेस है, ये आपकी देवास एमपी में, ठीक, देवास में। तो आंसर हो जाएगा इसका pyrites and chemical development limited. ठीक है, अब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि ये बिहार में है, ये तो पक्का है, ठीक है, लेकिन बिहार में कहाँ है ये आपको बताना है। अगला देखें, निम्नलिखित शिक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान में से कौन सही सुमेलित है? देखिए, आपका संजय गांधी आयुर्विज्ञान संस्थान कहाँ पर है? लखनऊ में है, ठीक, सही है। एशियाटिक सोसाइटी कहाँ है? कोलकाता में। ललित कला अकादमी कहाँ है? आपके नई दिल्ली में। और आपका एडमिनिस्ट्रेटिव स्टाफ कॉलेज है, ये आपका हैदराबाद में, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ई, सारे ही सही हैं। अगला देखें, मदुरई शहर है जो, वो निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे बसा हुआ है? वैगई नदी, मांडवी, मूठा या नर्मदा? तो नर्मदा के किनारे तो आपका जबलपुर है, ठीक। मूठा नदी के किनारे आपका पुणे है, मांडवी के किनारे आपका पणजी या गोवा के, गोवा के किनारे है ना, पणजी आ जाएगा, पणजी, ठीक। और आपका आंसर मदुरई हो जाएगा क्योंकि वैगई नदी के किनारे है। अगला देखें, केंद्रीय लीची अनुसंधान केंद्र है जो वो निम्नलिखित में से किस स्थान पर है? ठीक है, अहमदाबाद, गांधीनगर, मुजफ्फरपुर या फिर आपका पटना। तो आंसर हो जाएगा सी, मुजफ्फरपुर। ठीक, निम्नलिखित में से कौन से राज्य जूट के मुख्य उत्पादक राज्य हैं? आपके आंध्र प्रदेश, बिहार, उत्तर प्रदेश और आपका छत्तीसगढ़, इनमें से कोई नहीं है, एक से अधिक। ठीक है, तो ये देखिए सारे ही हैं जो जूट उत्पादन के लिए फेमस है। ठीक है, बिहार में कौन-कौन से जिले हैं वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है।
अगला देखें, निम्नलिखित में से किन क्षेत्रों में शुष्क मरुस्थली कांटेदार वनस्पति का विस्तार है? देखिए, दक्षिण पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, मध्य प्रदेश, राजस्थान या कर्नाटक में, ठीक है। तो इन सभी में है जो वो आपकी शुष्क मरुस्थली कांटेदार वनस्पति मिलेगी। इनके अलावा आपका गुजरात भी है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ई। अगला देखें, निम्नलिखित में से डेल्टाई वनों की विशेषता कौन सी है? डेल्टा या दलदली क्षेत्र के सदाबहार वन, कठोर लकड़ी और क्षारीय छाल, दुर्गम वन और सीमित उपयोग, ठीक है। तो ये सारे ही आपके जो आपके डेल्टिक फॉरेस्ट होते हैं इनकी विशेषताएं हैं। तो आंसर हो जाएगा इसका ई। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा वृक्ष शुष्क पर्णपाती है? साइडर, होकर, कैल या फिर पलाश, ठीक है। तो देखिए ये तीन है जो ये आपके अर्ध सदाबहारी वन है, ठीक है। और अर्ध सदाबहारी का मतलब हुआ आपके सदाबहारी और आपके पर्णपाती का जो मिक्स होता है, ठीक है। और जो पलाश है ये आपका शुष्क पर्णपाती है, तो आंसर डी हो जाएगा। अगला देखें, राष्ट्रीय कृषि आयोग जो कि 1976 से 69 में बना, वो सामाजिक वनकी को कितने भाग में बांटा उन्होंने? आपके दो में, तीन में, चार में या पांच में? तो आंसर हो जाएगा इसका तीन भागों में, एक आपका शहरी भाग, एक आपका ग्रामीण भाग और एक आपका फार्म भाग, फार्म, ठीक है, फार्म वन की। अगला देखिए, ये किसी एरिया के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया है, ठीक है, तो आपको बताना है किस एरिया का है। देखिए इसमें बराकर तथा गोदावरी बेसिन सम्मिलित है जो कि चूना पत्थर में संबद्ध है और यहाँ पर्याप्त भूमिगत जल संसाधन उपलब्ध है, ठीक है। तो देखिए ये क्या है, सीनोजोइक अवसादी बेसिन, डेक्कन ट्रैप प्रदेश, आपका गोंडवाना अवसादी बेसिन या फिर पूरा कैम्ब्रियन अवसादी बेसिन, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका गोंडवाना, गोंडवाना अवसादी बेसिन सी। अगला देखिए, गंगा बाढ़ नियंत्रण आयोग का मुख्यालय है जो ये कहाँ है? खड़कवासला, पटना, रुड़की या दिल्ली में? तो आंसर है इसका पटना में। कब एस्टेब्लिश हुआ? 1972 में। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी मुख्य नहर बिहार के गंडक नदी से निकल निकाली गई है? पूर्वी सोन, पश्चिमी सोन, त्रिवेणी या तिरहुत? तो आंसर है इसका त्रिवेणी नहर है जो वो गंडक नदी से निकाली गई है, ठीक। अगला देखें, कोसी परियोजना से संबंधित कथनों में से कौन सा सत्य है? देखिए कोसी है जो तिब्बत के पठार से निकलती है, सही है। बिहार में कोसी को भागल, भागलपुर के निकट गंगा से मिल जाती है, ये भी सही है। और उत्तरी बिहार का शोक भी बोला जाता है इसे, ठीक है, ये भी सही है। और हनुमान नगर बैराज है जो ये कोसी नदी नदी पर बना हुआ है, ये भी सही है, ठीक है। तो चारों ही यहाँ पर सही है, आंसर ई हो जाएगा इसका। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी परियोजना है जो केवल बिहार राज्य की है? ठीक है, देखिए तो गंडक है जो वो आपके बिहार और यूपी की है, ठीक है। जो आपकी बाण सागर है वो है आपकी यूपी, बिहार और एमपी की, ठीक है। यहाँ केवल बिहार पूछा है, ठीक है। शारदा है जो वो यूपी की है, ठीक। तो बिहार की केवल है कोसी परियोजना। अगला देखिए, निम्नलिखित का मिलान करना है आपको, ठीक है। फरक्का बांध है जो वो किस पर है? वो है आपका हुगली नदी पर। रंजीत सागर है वो आपका रावी नदी पर है। भाखड़ा नंगल है जो आपका सतलज नदी पर है, ठीक। तो और माता टीला है आपका बेतवा पर, तो आंसर हो जाएगा आपका ए, ठीक है, ए सी बी डी।
अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा विवाद है जो भारत और नेपाल के बीच में है? कावेरी जल विवाद, कृष्णा जल विवाद, महाकाली विवाद या फिर नर्मदा बाँध विवाद, इनमें से कोई नहीं है एक से अधिक। तो ये है आपका महाकाली विवाद जो कि 1996 से है, ठीक, भारत और नेपाल के बीच। अगला देखें, भारत में प्रथम ज्वालामुखी क्रिया किस युग में घटित हुई? धारवाड़ में, क्रिटेशियस में, विंध्यन में या फिर कुड़प्पा युग में? इनमें से कोई नहीं है एक से अधिक, तो आंसर हो जाएगा इसका धारवाड़ युग, ए आंसर। अगला देखें, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भूकंप क्षेत्रों में अधिकतम प्रभाव वाला क्षेत्र जो कि जोन फाइव में आएगा? आपका बिहार नेपाल सीमावर्ती क्षेत्र, आपका हिमालय और पंजाब का सीमावर्ती क्षेत्र, ठीक है, गुजरात का कच्छ प्रदेश और सभी नॉर्थ ईस्ट वाले राज्य, ये सारे ही हैं जोन फाइव वाले, ठीक है। इसके अलावा आपका उत्तराखंड भी जोन फाइव में ही आता है, ठीक। तो आंसर हो जाएगा इसका ई। अगला देखें, भारत के खनिज मानचित्र के अनुसार कौन सी पेटी खनिज संपदा में सर्वोच्च है? डेक्कन ट्रैप, आपका छोटा नागपुर पठार, उत्तरी मैदानी भाग या अरावली क्षेत्र, इनमें से कोई नहीं है एक से अधिक, तो आंसर है इसका छोटा नागपुर प्लेट्यू। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन से लौह अयस्क क्षेत्र है वो सही सुमेलित है? बाबा बुदान हिल्स है वो कर्नाटका में है, ना कि छत्तीसगढ़ में। कुद्रेमुख भी कर्नाटका में है, ना कि उड़ीसा में। आपकी नोवा मुंडी है, मुंडी है जो वो आपकी झारखंड में, ये सही है। और बादाम पहाड़ है जो ये छत्तीसगढ़ में ना होकर के ये आपका उड़ीसा में है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा सी। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा मैंगनीज उत्पादक क्षेत्र उड़ीसा से संबंधित है? जबरपानी, आपका टिरोड़ी, पोनिया, ये तीनों एमपी के हैं, ठीक है। और उड़ीसा पूछा है तो केंदुझार, डी आंसर। अगला देखिए, निम्नलिखित रेलवे जोन और उनके मुख्यालय में से कौन सही सुमेलित है? देखिए, पूर्वी रेलवे का हेडक्वार्टर आपका कोलकाता में है, ठीक, सही है। दक्षिण पूर्वी रेलवे का भी कोलकाता में है, मध्य रेलवे का मुंबई में है और उत्तर पूर्वी रेलवे का गोरखपुर में, ठीक है। तो सारे आपको मुख्यालय याद करने हैं, ई आंसर। अगला देखें, राष्ट्रीय अंतर्देशीय नौवहन संस्थान है जो ये कहाँ और कब स्थापित किया गया? नोएडा में 2004 में, कोलकाता में 2004 में, पटना में 2004 में या तमिलनाडु में 2004 में? तो इसका आंसर हो जाएगा पटना 2004। अगला देखें, निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे हैं जो इनमें से कौन सही समय लेता है? देखिए, वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये कहाँ पर है? ये आपका पोर्ट ब्लेयर में है, बिल्कुल सही है, ठीक है। डेबोलिन है जो ये आपका गोवा में है, ठीक, ना कि कोची में। और देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है जो ये आपका मुंबई में ना होकर के आपका इंदौर में है, ठीक। और लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा ये लखनऊ में नहीं है, ये कहाँ है? वाराणसी में, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा ए। अगला देखें, बिहार से संबंधित निम्नलिखित खनिज उत्पादक क्षेत्र और उनके खनिज में कौन सही सुमेलित है? देखिए, एस्बेस्टस मुंगेर में है, सही है। चीनी मिट्टी का के लिए भागलपुर फेमस है, पायराइट के लिए रोहतास और लिथियम के लिए गया, ठीक, सारे ही हैं जो सही है, आंसर हो जाएगा यहाँ पर ई। अभी आपको वीडियो को पॉज करना है, अपना स्कोर हमें कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की बटन दबाएं। जल्दी मिलेंगे अगले टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।